नमस्कार One India Hindi में आपका स्वागत है कोरोना वारस ने पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी है दुनिया का शायद ही कोई देश ऐसा होगा जहां कोरोना के मामले ना पहुची हो पिशले साल कोरोना के शुरुआत के बाद से ये पता लगाया जा रहा है कि आखिर इस वारस की उद्पत्ती कहां से हुई कई बार ये दावा भी किया गया कि जीन ने इस वारस को वुहान की लैब में तयार किया है अब इस बीच वुहान लैब में जानवरों के जीन बदलने का मामला सामने आया है दरसल एक ब्रीटीश पत्रकार की रिपोर्ट के मताबिक वुहान लैब में जैनिटिक इंजीनियरिंग की मदद से एक हजार से ज्यादा जानवरों के जीन बदले गए हैं इन जानवरों में चुहे, चमगादर, खरगोश और बंदर शामिल हैं रिपोर्ट में इस बात का भी जिक्र है कि वुहान से ही पूरी दुनिया में कोरोना वारस का फैलाव हुआ था मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन की विवादित लैब में जानवरों को वारस के इंजेक्शन लगाए गए थे ताकि उनके जीन बदल जाएं विज्यानिकों ने आशंका जताई है कि इंजेक्शन में इस्तिमाल की गई सामगरी की वज़ा से कोरोना वारस पैदा हुआ पताया जाता है कि चीन अपने लैब में ऐसे प्रियोग भी करा रहा है जो दूसरे देशों में प्रतिबंधित है यहां तक कि वो इंसानों पर भी प्रियोग कर रहे हैं जबकि कई देशों में ऐसे प्रियोग आनेतिक माने जाते हैं ब्रिटीश पत्रकार जस्पर बेकर ने चीनी मीरिया में प्रकाशित कई लेखों के हवाले से ये रिपोर्ट दी है कि वोहान लैब में एक हजार से ज्यादा जानवरों के जीन बदल दिये गए हैं वहां के कई लोकल न्यूस पेपर्स ने प्रमुखता से रिपोर्ट को प्रकाशित किया है कुछ चीनी विशेशक्यों का कहना है कि वोहान की वारोलोजिस्ट शी जैंगली ने दूरश्त गुफाओं का दौरा किया था वो यहां चमगादरों का शोट कर रहें थी चीन में जैंगली बैट वुमेन नाम से जानी जाती हैं मुम्किन है कि जैंगली ने ही लैब में कोरोना वारस बनाया हो जैंगली ने कई चूहों को वारस का इंजेक्शन लगाया था फिलाल इस कबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए वन इंडिया हिंदी के साथ